बड़ी गुड न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं UP Scholarship को लेकर। जी हां, UP Scholarship का स्टेटस सभी छात्रों का वेरीफाई होना शुरू हो चुका है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से, और अब छात्रों का इंतज़ार न के बराबर है, यानी कि पैसा बहुत जल्द उनके खाते में भेजे जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो स्टेटस किस प्रकार से वेरीफाई हो रहा है, बाकी जो बचे हुए बच्चे हैं उनका स्टेटस, उनका फॉर्म कब तक वेरीफाई होगा, सारी चीज़ों पे बात करूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। यहाँ पे एक latest status मैं आपको दिखा दूं कि वेरीफाइड बाय बैंक, यानी कि इनका फॉर्म बैंक से भी वेरीफाइड हो चुका है और डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से भी इनका फॉर्म वेरीफाई हो चुका है। आप टाइम देख लो तो साफ-साफ छात्रों का बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनका फॉर्म वेरिफिकेशन स्टार्ट हो चुका है। तो verified recommended by district scholarship committee ऐसा तमाम छात्रों का आ रहा है। तो ये बड़ी गुड न्यूज़ है। कक्षा नौवीं दसवीं के जितने भी बच्चे हैं उनका फॉर्म लगभग वेरीफाई कर दिया गया है। बाकी यूजी पीजी के बच्चों का भी हफ्ते दस दिनों के अंदर उनका फॉर्म भी वेरीफाई करना शुरू कर दिया जाएगा, जिनके फॉर्म में यदि कोई त्रुटि नहीं है। अगर त्रुटि रहती है तो आपको उसको करेक्शन करना होगा, जिसका लास्ट डेट कल तक था और आपको सत्रह फरवरी 2024 तक अपने कॉलेज में, इंस्टीट्यूट में, डीडब्ल्यू में डॉक्यूमेंट्स को जमा कर देना है हर हाल में। तो ये बड़ी गुड न्यूज़ है कि verified recommended by district scholarship committee लिखा आ रहा है। बहुत ज़्यादा बच्चों का फॉर्म वेरिफिकेशन स्टार्ट कर दिया गया है डीडब्ल्यू से और इन छात्रों का पैसा अगले दो हफ्तों के अंदर भेज दिया जाएगा। जी हाँ, कक्षा नौवीं दसवीं के जो बच्चे हैं उनका पैसा 22 फरवरी के बाद उनके खाते में भेज दिया जाएगा। ये बड़ी जानकारी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दूसरी बड़ी जानकारी, छात्र लगातार डेट बढ़वाने के बारे में ट्वीट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं मेरे को इंस्टाग्राम पे भर भर के डीएम कर रहे हैं। तो डेट बढ़वाने को लेकर मैं संडे को वीडियो अपलोड करूंगा, उससे पहले अगर डेट बढ़ जाता है तो ठीक। आज फ्राइडे है, देखता हूं अगर शाम तक फ्री रहा तो एक वीडियो अपलोड करूंगा। इसके बाद मैं एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करने वाला हूं चैनल पे UP Scholarship को लेकर। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं यूजी पीजी के बच्चों के लिए। तो I hope कि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, नहीं किया है तो ये समझ लो कि भूल कर रहे हो, जल्दी कर दो। और चलिए बढ़ते हैं आगे कुछ कमेंट्स की तरफ।
UP Scholarship का स्टेटस देखना हो या फिर UP Scholarship का करेक्शन करना हो, क्रोम पर C M help dot in type करके सर्च कर देना, डायरेक्टली होम पेज पे चले आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UP Scholarship का स्टेटस दिख रहा है। ये इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा एड्स आएंगे उसको कट करना है। उसके बाद सिंपली कुछ नहीं करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। आपको कई सारे लिंक्स मिल जाएंगे, pre matric, post matric, post matric other than inter, fresh renewal, जो सा भी आपका फॉर्म है आपको registration number, date of birth, password डाल के, कैप्चा डाल के सबमिट करना है और अपना स्टेटस देख लेना है। और अगर आपके स्टेटस में ज़रूरत है तो करेक्शन कर लेना है, समझ गए। तो C M help dot in पे विजिट करके आप करेक्शन।
तो बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, तो कुछ कमेंट्स को मैंने पिक कर लिया है, लगभग पंद्रह कमेंट्स को मैंने पिक किए हैं। फटाफट से इनका रिप्लाई करूंगा लाइव वीडियो में। आप लोग देखिए कि सर ये प्रॉब्लम है कि अभी हमारे कॉलेज का रिजल्ट नहीं आया, हम लोग करेक्शन नहीं कर पाए, तो कोई उपाय बताइए। देखिए रिजल्ट नहीं आया है तो फिर कॉलेज के कर्मचारी से बात करिए, क्योंकि ये एक सिर्फ एक छात्र की समस्या नहीं है, अपितु पूरे कॉलेजेस की है। मैक्सिमम बच्चे ऐसे हैं जिनका सेकेंड सेम का या फिर जो भी सेम था रिजल्ट नहीं आया है। तो ऐसे में छात्रों को मौका मिलेगा डीडब्ल्यू की तरफ से, लेकिन आपको अपने कॉलेज के कर्मचारी से बात कर लेना है कि आप लोग बात करिए डीडब्ल्यू लेवल पे, एनआईसी लेवल पे, बाकी मैं तो हूँ ही, समझ गए। दूसरा, सर जी मेरा डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट दिखा रहा है, तो देखो डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट दिखा रहा है और आपको इनकम सर्टिफिकेट चेक करना है। अगर सारी चीज़ें सही हैं तो परेशान नहीं होना है, ओरिजिनल इनकम सर्टिफिकेट का फोटोकॉपी ले जाके कॉलेज में जमा कर देना है। Sir please online date extend हो सकती है क्या, अपडेट प्लीज़ सर। देखिए अभी डेट बढ़ाए जाने को लेकर डीडब्ल्यू से कहा गया है कि डेट बढ़ेगी, इस बात की कोई गारंटी नहीं, इस बात का कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है, लेकिन अगर ज़रूरत समझ में आती है तो एक दो दिन के अंदर मैं ट्वीट करूंगा, बात करता हूँ, डेट बढ़ जाती है तो अच्छा रहेगा छात्रों के लिए। दूसरा, कुछ और भी कमेंट्स को मैंने पिक कर लिया है, आप देख लो कि राम ऑफिशियल का कहना है कि भाई फॉर्म करेक्शन करते टाइम इनरोलमेंट नंबर रॉन्ग हो गया तो क्या करें। देखो आपको ऑलरेडी इनरोलमेंट नंबर गलत था तभी आप करेक्शन कर रहे हो और उस पर से फिर गलती हो गया, तो ये बड़ी समस्या है। इसका एक ही उपाय अब बचा है कि अपने कॉलेज में प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी ले जाके जमा कर दो और कॉलेज वालों से कह दो कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, आप सही करवा दो डीडब्ल्यू लेवल पे, वही अब सही करवा पाएंगे। सर कॉलेज वालों ने मेरा फॉर्म फॉरवर्ड ही नहीं किया, क्या करें? कॉलेज में बात करो कि फॉर्म फॉरवर्ड करें, अगर वो नहीं फॉरवर्ड किए हैं तो भाई ना हमारे हाथ में कुछ है ना आपके हाथ में कुछ है, समझ गए। सारा कुछ तो फॉर्म फॉरवर्ड के ही आधार पर है। सर मेरा करेक्शन नहीं हो पाया है, प्लीज़ डेट बढ़वा दो। बहुत बच्चे ऐसे हैं, लगभग ट्वेंटी बच्चे ऐसे हैं जिनका ट्वेंटी परसेंट जिनका करेक्शन नहीं हुआ है। मैं इसीलिए मैं फिर कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लगभग सत्तर परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो वीडियोस तो रेगुलर देख रहे हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, उनसे मेरा अनुरोध है कि कर दो, क्योंकि आज कुछ घंटे बाद मैं एक कम्युनिटी पोल करने वाला हूँ, पोलिंग यानी कि वोटिंग करवाऊंगा, जिसमें मैं पूछूंगा कि करेक्शन का डेट बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए और आप लोगों ने करेक्शन किया या नहीं किया, समझ गए। तो आप लोग फटाफट से जुड़ जाओ चैनल के साथ। डेट बढ़वा दो सर प्लीज़ सर, बहुत बच्चों का आ रहा है कि सर प्लीज़ डेट बढ़वा दीजिए कुछ भी करके, हमारा फॉर्म करेक्शन नहीं हो पाया है, हमको scholarship नहीं मिल पाएगा, ये वो बहुत ज़्यादा सवाल आ रहे हैं। मेरा scholarship फॉर्म में स्टेटस में सत्यापित नहीं किया गया है, शो कर रहा है, प्लीज़ रिप्लाई। देखो सत्यापित नहीं किया गया है यानी कि आपके कॉलेज ने मास्टर डाटा नहीं भेजा है, मास्टर डाटा नहीं भेजा है तो इसका मतलब है कि आपको अपने कॉलेज में जाना है, बात करना है कि भैया मास्टर डाटा यूनिवर्सिटी को भेज दो, नहीं तो फिर scholarship का लाभ नहीं मिलेगा।
अब ये कॉलेज वालों का काम है, जाके चापो उनको, समझ गए? चलो, तो ऐसे ऐसे करके बहुत सारे कमेंट्स आए। अब ज़्यादा ही कमेंट्स हो गए, चलिए दो कमेंट का रिप्लाई कर देता हूँ। भैया प्लीज़ मुझे मेरी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बता दो। एनरोलमेंट नंबर सही फिल किया था पहले और उसके बाद स्टेटस में गलत दिखा रहा था, फिर मैंने करेक्शन करने के लिए लॉगिन में उसमें पहले से किसी ने गलत करेक्शन कर दिया, एनरोलमेंट नंबर की जगह scholarship रजिस्ट्रेशन नंबर भर दिया है। देखो भैया आपका फॉर्म है तो किसी और ने करेक्शन कैसे कर दिया, पहली बात। दूसरी बात कि अब वही सोल्यूशन अभी बताया ना स्टार्टिंग में कि ले जाके प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी कॉलेज में सबमिट करना है और उनसे कहना है कि आप इसको सुधरवा दो प्लीज़ डीडब्ल्यू लेवल से, वो सुधरवा देंगे। अगर आप नहीं वो सुधार पाते तो आप खुद ही डीडब्ल्यू ऑफिस चले जाओ, स्टेटस का फोटोकॉपी लेकर चले जाओ और प्रीवियस ईयर के रिजल्ट का फोटोकॉपी सुधर जाएगा, समझ गए? मौका है अभी। ग्यारहवीं बारहवीं का स्टेटस नहीं दिख रहा है, स्टेटस दिख रहा है भैया, वेरीफाई नहीं हुआ है, वेरीफाई होना भी हफ्ते दस दिन के अंदर सभी का हो जाएगा, समझ गए? तो भर भर के ऐसे तमाम सारे सवाल आ रहे हैं और अगले वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा छात्रों के लिए, अभी नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो I hope कि इस चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। चलिए मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.